दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे terra classic usd के ustc coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.0354 पर ट्रेड कर रहा है। रिसेंट ब्रेकआउट के बाद से इसके प्राइस में एक अच्छा करेक्शन, एक अच्छा डंप देखने को मिल रहा है, जहां पर वापस से इस कॉइन के अंदर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। जिन्होंने प्रीवियसली एंट्री मिस की है, क्विक प्रॉफिट जनरेट नहीं किया है और अभी एंट्री लेकर के क्विक प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, उनके लिए बात करेंगे कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे, अपडेटेड लेवल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 0.0353 पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। अभी आ, कल भी इस कॉइन ने 36 से नीचे वाला लेवल ट्राई किया था, बीच में मूवमेंट देखने को मिला। डेली का चार्ट ओपन करें तो रिसेंटली इस कॉइन में नवंबर के एंड में एक अच्छा ब्रेकआउट देखा था, वहाँ पर 80 तक प्राइस चली गई थी। उसके बाद वापस ड्रॉप देखने को मिला, वापस से इस कॉइन ने 6065 वाले लेवल को ट्राई किया था। वहाँ पर उस ब्रेकआउट में हमने यहाँ जब ये कॉइन मूव कर रहा था, यहाँ से हमने आपको प्रॉपर लेवल पर 5560 पर एग्जिट करवाया, प्रॉफिट जनरेट किया। वापस जब ये ड्रॉप था उसके सेकेंड डे हमने आपको एंट्री शेयर की थी, जिसमें हमने आपको इस कॉइन में 40 से नीचे की एंट्री बताई थी। 40 से नीचे 3835 करोड़ में बाई कर सकते हैं। वहाँ से हमने फिर क्विक प्रॉफिट जनरेट 6570 पर जनरेट करवाया और हमने आपको प्रीवियसली फोर्थ ऑफ दिसंबर और सिक्सटीन ऑफ दिसंबर को दो वीडियो शेयर किए थे, जिसमें इस कॉइन में प्रॉपर और सेफ एंट्री बताई थी। एंट्री हमने आपको 36 और 32 की बताई थी कि यहाँ से ये कॉइन जब अच्छा खासा ड्रॉप करेगा, अभी एंट्री की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है और एंट्री अगर आप लेना चाहते हैं तो वेट करिए और 3 6 और 3 2 इन दो लेवल पर आपको एंट्री लेनी है, उससे पहले आपको एंट्री नहीं लेनी है। 16 का मेरा वीडियो था, उसमें मैंने शेयर किया था और यहाँ अगर देखें तो 18 को प्राइस यहाँ 3102 पर आ गई थी, तो 36 पर भी आपने बाई किया और 32 पर भी बाई किया और यहाँ, यहाँ से 40 से ऊपर 41 तक प्राइस चली गई थी। या तो अगर आपने एग्जिट भी किया हो तो 20% का कोई प्रॉफिट भी जनरेट कर लिया होगा और अभी नहीं भी एग्जिट किया तो आपके पोर्टफोलियो में नॉर्मल प्रॉफिट होगा। इसके अलावा अभी भी इसमें पॉसिबिलिटी है क्योंकि वो वीडियो अपलोडेड है और बहुत सारे जो लेट भी वॉच कर रहे हैं वो भी 36 से नीचे इस कॉइन को बाय कर रहे होंगे। डेली के अंदर अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 35 वाला जो लेवल है इस कॉइन को एक अच्छा सपोर्ट एरिया जिसको इस कॉइन ने मेंटेन किया हुआ है। प्राइस ने ड्रॉप लिया लेकिन वापस से ये कॉइन वहां से मूव कर गया और 35 से ऊपर अभी ट्रेड भी कर रहा है।
और इस लेवल को मेंटेन किया हुआ है। ustc coin की अगर बात करें तो ये क्या है, तो terra classic का स्टेबल कॉइन है ये। टेरा जो है वो प्रीवियस, terra classic जो है प्रीवियसली 2021 में टेरा था और उसके बाद 2022 में टेरा का कोलेप्स हुआ। कोलेप्स होने के बाद ये जो ustc है इसकी प्राइस बहुत ड्रॉप हो गई थी। मतलब अभी जो जितनी ड्रॉप है नॉर्मली इसकी प्राइस वन यूएसडीटी रहनी चाहिए, जो बी यूएसडी की प्राइस है वही इसकी भी प्राइस रहनी चाहिए, मतलब यूएसडीटी के बराबर रहनी चाहिए। तो इसमें कुछ ऐसा एंट्री इंटरनल कुछ हुआ था स्कैम वगैरह और उसकी वजह से इसका कोलैप्स हुआ था। फिर बाद में इन्होंने अपनी जो चेन है, अपना जो टीम है इनकी, इन्होंने वर्क करके वापस से नया कॉइन लॉन्च किया जिसका नाम terra classic दिया। जो यूज़र्स के फंड थे उनको भी इन्होंने कुछ अनाउंसमेंट वगैरह किए थे किस किस टाइप से मिलेगा, उनका फंड वापस उनको मिल जाएगा, जितने भी कॉइन थे उतने कॉइन उनको मिल जाएंगे, इस टाइप से कुछ था। तो उसके बाद से अभी ये कॉइन वापस मूव कर रहा है, तो इसकी प्राइस जो है वो वन यूएसडीटी तक जाएगी धीरे धीरे मूव करके। और अभी रिसेंटली जो मूवमेंट होना स्टार्ट हुआ इसमें एक तो टेरा की तरफ से, terra classic की तरफ से, terra classic लैब्स है उनकी तरफ से five thousand five lakh USDT जो है उसको इसमें इन्वेस्ट किया गया। और उसके अलावा क्रिप्टो एक्सचेंज बिनांस जो है इनका हार्ड फोर्क वगैरह हो रहा था, उसकी उसमें सपोर्ट वगैरह से रिलेटेड उनका अनाउंसमेंट आया, तो उसकी तरफ से उसकी वजह से थोड़ा सा इसमें वॉल्यूम इंक्रीज़ हो रहा है। दूसरा अभी मार्केट भी अच्छा खासा मूव कर रहा है, तो उसकी वजह से भी जो रिटेल इन्वेस्टर्स है या फिर जो वेल्स है वो भी इसमें अपना अमाउंट पुट करके प्रॉफिट निकाल रहा है। इसकी अगर टोटल सप्लाई की बात करें nine billion coin total supply में है, सर्कुलेटिंग में eight point nine billion coin circulating supply में है। अभी एंट्री की अगर बात करें तो यहाँ पर थ्री फाइव सपोर्ट एरिया है, थ्री फाइव से ऊपर इस कॉइन को zero point zero four three four four वाला लेवल इस कॉइन को रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। इस कॉइन में आप क्विक प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, बहुत लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट नहीं करना है। हालांकि लंबे टाइम यानी एक दो साल चार साल के लिए इन्वेस्ट करना है वो अलग चीज़ है, क्योंकि प्राइस धीरे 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 वन यूएसडी तक जाएगी। और दूसरी चीज़ इसमें नॉर्मल ट्रेड करना है, बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं लगानी है क्योंकि थोड़ा रिस्की भी है, क्योंकि ड्रॉप के चांसेस भी हो सकते हैं। प्राइस यहाँ टू ज़ीरो या उससे नीचे भी, मतलब जैसे फ्लक्चुएशन हुई, मूव हुआ, प्राइस ऊपर गई फाइव ज़ीरो फाइव फाइव तक गई, आपने प्रॉफिट जनरेट नहीं किया, वापस ड्रॉप हुआ, उसके बाद प्राइस और भी नीचे जा सकती है। बीटीसी फ्लक्चुएट करेगा, बीटीसी डंप करेगा, तो उसमें भी डंप होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, मतलब नॉर्मल कॉइन्स जो डंप करेंगे उससे भी ज़्यादा इसके डंप के चांसेस रहेंगे, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं लगानी है। और एंट्री की अगर बात करें तो एंट्री सिक्स थ्री सिक्स से नीचे, अभी ये थ्री फाइव थ्री के अराउंड है, थ्री सिक्स से नीचे नीचे आप इस कॉइन में एंट्री ले सकते हैं, वो एक अच्छा खासा लेवल रहेगा।
जब भी आप वीडियो वॉच करें, अगर ये कॉइन आपको थ्री सिक्स से नीचे मिलता है, थ्री फाइव पर, थ्री फोर पर, मतलब ऐसा नहीं कि टू फाइव पर प्राइस चली जाएगी, इसके अराउंड ही ये कॉइन ट्रेड करेगा और वापस बाउंस पे कहने जैसे एक दो दिन बाद भी अगर आप वीडियो वॉच करते हैं और इसमें पॉसिबिलिटी रहे थ्री सिक्स से नीचे ये कॉइन ट्रेड करें, आप एंट्री ले सकते हैं। तो ओवरऑल एंट्री आपको फर्स्ट एंट्री अभी थ्री फाइव थ्री के अराउंड ट्रेड कर रहा है, अभी तो आपको थ्री फाइव के अराउंड के लगानी है, लेकिन थ्री फाइव थ्री के अराउंड भी बाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सेकंड एंट्री आपको थ्री टू पर लेनी है। अगर आप थ्री फोर थ्री वन के अराउंड, थ्री थ्री के अराउंड में ये इस कॉइन की प्राइस रहे तो वहाँ से आपको और भी नीचे थ्री जीरो की सेकंड बाइंग लगानी है। मतलब आपका जो फर्स्ट बाइंग और सेकंड बाइंग का जो डिस्टेंस है वो एटलीस्ट टेन परसेंट का होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन मार्केट में रहती है और इसीलिए हम आपको दो लेवल्स बाइंग के बताते हैं। और ये स्ट्रेटजी अगर आप फॉलो करेंगे आप बहुत लंबे टाइम मार्केट में, अब जैसे हमने जो एंट्री बताई थी थ्री सिक्स थ्री टू की, तो इसके मैक्सिमम मूवमेंट के चांसेस थ्री फाइव थ्री फोर के अराउंड में से थी। प्रेडिक्शन जो किया जाता है वो टेक्निकल बेसिस पर किया जाता है, हमारे हाथ में नहीं होता कि हम इस कॉइन को नीचे लेकर आ गए, आपकी एंट्री दे दी और वापस थ्री एग्जैक्टली थ्री फाइव से या थ्री सिक्स से मूव करा दिया। जो टेक्निकली शो होता है किस टाइप से वॉल्यूम आ रहा है, किस टाइप से वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है और भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया का है, उस बेसिस पर आपको दो पार्ट में एंट्री लेनी पड़ती है, या कभी-कभी आपको तीन पार्ट में भी एंट्री लेनी पड़ती है ताकि कम से कम कॉइन मिस नहीं हो, कॉइन आपका हमें एंट्री मिल जाए, और अगर और भी थोड़ा नीचे आता है तो हम और भी नीचे बाय कर ले। लेकिन ये ध्यान रखना है कि जो पार्ट उस कॉइन में लगाएंगे उसको ही दो तीन पार्ट में डिवाइड करना है, ये नहीं कि पूरी कैपिटल एक ही कॉइन में लगा दी। तो यहाँ बाय करना है। उसके बाद आपके लिए टारगेट्स की अगर बात करें, फर्स्ट टारगेट zero point zero four five वाला रहेगा, सेकंड टारगेट फोर फाइव जीरो वाला, जो शॉर्ट टर्म वाले वो सिक्स जीरो तक का टारगेट रख सकते हैं। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर एनरोल करें। वहाँ पर आपको प्रॉपर गाइडेंस, प्रॉपर स्टडी शेयर की जाएगी, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे, अपडेटेड लेवल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सब एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.